सुप्रभात मेरे भाई और बहनों। तो भाई आज ना मैं तुम्हें बताने वाला हूं एग्जैक्ट स्टेप्स और टेक्निक्स जिससे तुम्हारे full marks आएंगे, मेरी श्योरिटी है business studies में। अब चाहे तुम वो स्टूडेंट हो जिसने बिल्कुल टच भी नहीं करी, और चाहे वो स्टूडेंट हो जिसने पढ़ रखी है अच्छे से, बस उसको फाइनल चाहिए टेक्निक्स की कैसे full marks लाए जाते हैं। दोनों की बात कर रहा हूं, बिल्कुल एग्जैक्ट बताऊंगा, तो ध्यान से सुनना। बट सबसे पहले एक मैं तुम्हें मजे की बात बताऊं भाई, जब मैं ट्वेल्थ में था ना, मैंने खुद अपनी business studies पहली बार जनवरी मिड या एंड तक जाके छुई थी। क्यों भाई? तुम Commerce के बच्चे समझ सकते हो, इकोनॉमिक्स, अकाउंट्स, मैथमेटिक्स, इनमें इतना टाइम लग जाता है कि business studies और इंग्लिश को हम टाइम ही कहां दे पाते हैं यार ढंग से। तो मैंने कुछ ऐसी चीजें करी थी जिससे मेरे उस टाइम 90 मार्क्स का एग्जाम होता था, 90 में से 87 आ गए थे। और वही चीजें फिर मैंने अपने स्टूडेंट्स को सिखाई जिससे हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स के full marks आए हैं। तो वो मैं तुमसे अब आज एग्जैक्ट टेक्निक्स शेयर करूंगा, तो जरा ध्यान से सुनते हैं। देखो यार, सबसे पहली चीज तो एक ये समझ लो, हमें business studies इतना लेंथी, इतना बड़ा डिफिकल्ट थ्योरेटिकल सब्जेक्ट लगता क्यों है? क्योंकि तुम्हें बंद करना पड़ेगा रटना। हम रटते हैं business studies को भाई, इतनी मोटी किताब है, उसमें इतना सारी इंग्लिश लिखी हुई है, इतना सब कुछ लिखा हुआ है। अगर तुम सब कुछ लाइन बाय लाइन याद करने बैठ गए, कभी होनी ही नहीं है। मैं तो उन बच्चों को सलाम करता हूं, उनके आगे हाथ जोड़ता हूं जो कि पूरी बुक रट जाते हैं। पर ऐसे बच्चे लाखों में एक होते हैं, बाकी सब क्या करते हैं, टाइम लगाते रहते हैं। उनका या तो आधा syllabus होता है और पूरा syllabus करने बैठते हैं, वो बर्बाद कर देते हैं। अब सुनो, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बाद से एक चीज और खतरनाक हुई है, रटने वालों की तो इन्होंने वैसे ही ऐसी तैसी कर दी, क्योंकि तुम्हें पता है केस स्टडीज आती है। अगर तुम रट रहे हो, कॉन्सेप्ट को तुमने समझा ही नहीं है, तो भाई तुम केस स्टडी सॉल्व ही नहीं कर पाओगे। तो मेरे जान, मेरे भाइयों बहनों, रटना बंद कर दो। इसी वजह से तुम business study डिफिकल्ट और लंबी रखती है। तुम्हें क्या याद करना है, ठीक है, तुम्हें सिर्फ हेडिंग्स याद करनी होती है टॉपिक की, और उसके अंदर के जो की वर्ड्स या की लाइंस होती है, सिर्फ इतना याद करना होता है। अगर तुम इतना याद करोगे ना, तुम्हारी business study से इतनी मोटी बुक ना 10 से 20 पेज की सिर्फ एक छोटी सी नोटबुक रह जाएगी। सिर्फ नोट्स तुम्हें याद करने हैं, किसके, हेडिंग्स के और कीवर्ड्स के, इतना याद करना है। पर भैया अगर मैंने हेडिंग याद कर ली, चलो मुझे पता है ये कीवर्ड करना है, पर पूरा आंसर कैसे फ्रेम करूंगा, क्या लिखूंगा उसके अंदर, यही हमारी दिक्कत आ जाती है। क्या मैं बोलता हूं अपने स्टूडेंट्स को जब भी पढ़ाता हूं, business study से पहले इंग्लिश सीख के आओ। यहीं पे आती है हमारी फ्रेमिंग की दिक्कत। तुम्हें आंसर फ्रेम करना सीखना पड़ेगा, मतलब तुम्हारे दिमाग में जो आंसर है, तुम्हें पता है इसका आंसर क्या है, हिंदी में पता है, अपनी भाषा में पता है, पर तुम्हें ये नहीं पता इसको इंग्लिश में प्रॉपरली प्रेजेंट कैसे करूं। यहां तुम्हें इंग्लिश सीखनी है, ठीक है। कैसे सीखोगे ये भी मैं तुम्हें सॉल्यूशन देता हूं। भाई जब मैं बच्चों को ऑफलाइन पढ़ाता था ना, मैं बच्चों को business studies पढ़ाने के साथ साथ एक एक्टिविटी ये भी देता था कि एक रैंडम, खुद कोई भी रैंडम टॉपिक पकड़ो और उसके ऊपर एक आर्टिकल लिखो एवरी डे।
तुम पंद्रह दिन ये एक्टिविटी कर लो, कितनी देर लगी? दस से पंद्रह मिनट, पर घंटे बचा लोगे। और सिर्फ business studies नहीं, इकोनॉमिक्स में भी, अकाउंट्स में भी कहीं ना कहीं जहां थ्योरी क्वेश्चंस आते हैं वहां पे, और business studies में तो तुम्हारा जो सब्जेक्ट मुश्किल से दस से पंद्रह घंटे का है ना, जिसको तुम सौ घंटे का बना देते हो, वो सारा टाइम बचा लोगे। कैसे बचाओगे? तुमने दस से पंद्रह दिन आर्टिकल लिख लिया, तुम्हें पूरा सिर्फ इतनी एक्टिविटी मैं गारंटी दूं तुम्हें आ जाएगा कैसे लिखते हैं अपने दिमाग के थॉट्स को। तुमने जहां ये आर्ट सीख ली, भाई तुम्हें क्या करना है, सिर्फ हेडिंग सीखनी है, कीवर्ड सीखने हैं, बाकी अंदर का तो आपने कॉन्सेप्चुअली सीखना है। कॉन्सेप्चुअली सीखना है, आपको समझना है क्या कहा है एनसीईआरटी ने, और उसके बाद आप अपना खुद का आंसर कर सकते हो। बट कॉन्सेप्चुअली कैसे सीखे? और ये तीस मिनट का भैया आप क्या फंडा बता रहे हो कि सिर्फ तीस मिनट डेली पढ़ना है और हो जाएगा। अब चलो मैं तुम्हें समझाता हूं क्या कहना चाह रहा हूं। देखो यार, मैं आप लोगों के इस चैनल के ऊपर डेली हाफ एन आवर का एक लेक्चर अपलोड करता हूं, ठीक है। मैं दो चैप्टर वन और टू तो कंप्लीट कर चुका हूं, चैप्टर थ्री अभी चल रहा है, और डेली सिर्फ ट्वेंटी से फोर्टी मिनट, वैसे रेंज इतनी होती है ट्वेंटी से फोर्टी मिनट मैं डेली लेक्चर अपलोड करता हूं। लगभग तेरह से पंद्रह मार्च तक आपका पूरा syllabus मैं कंप्लीट कर दूंगा इस चैनल के ऊपर, ठीक। अब आपको भैया बीच में बोर्ड भी है, ये भी है, दूसरी भी चीजें हैं। भाई मैं तुमसे क्या कह रहा हूं, तुमने कुछ भी नहीं पढ़ रखा तो मुश्किल से फोर्टी मिनट्स डेली और मैं तुम्हें पूरे नंबर दिलवा दूंगा। और अगर तुमने कुछ पढ़ रखा है तो फिर तो तुम्हें इतनी टेंशन की बात ही ना, तुम वन पॉइंट फाइव एक्स पे चलाना और तुम्हें सब समझ में आ जाएगा। अब मैं कह रहा हूं मेरे लेक्चर्स क्यों, मैं तुम्हें छाती ठोक के कह रहा हूं, तुम एक बारी पढ़ के देख लेना, और मैं तुम्हें गारंटी कह रहा हूं कि तुम कहोगे भैया ऐसी business studies कभी किसी ने पढ़ाई नहीं। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? क्योंकि मैं पूरा एनसीईआरटी से पढ़ाता हूं, पहली बात, ठीक है। आपके बोर्ड्स हैं ये चाहे आपके सीयूईटी है, एनसीईआरटी की लैंग्वेज आती है, किसी बुक्स की लैंग्वेज नहीं आती, किसी नोट्स की लैंग्वेज नहीं आती, सिर्फ एनसीईआरटी की लैंग्वेज आती है, ठीक है। तो एनसीईआरटी की लैंग्वेज सिखा रहा हूं। दूसरी बात, प्रॉपर प्रैक्टिकल एग्जांपल्स दिखा रहा हूं भाई, फ्री में, कोई पैसे भी नहीं है, ठीक है। प्रॉपर प्रैक्टिकल एग्जांपल्स दिखाता हूं मैं आप लोगों को, जिससे आपके दिमाग में चीजें रट जाए, जिससे आपके दिमाग में चीजें कभी जिंदगी में भी ना निकले, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंटली एनसीईआरटी से हेडिंग्स और कीवर्ड्स सब मार्क करवा रहा हूं, कौन से आपको हेडिंग लिखनी है, हेडिंग तो खैर सारी वही आपको लिखनी होती है, ठीक। और क्या लाइंस और वर्ड्स लिखने जिसको देख के एग्जामिनर फिदा हो जाएगा और पूरे नंबर दे देगा, ठीक है। तो आप लोगों को एनसीईआरटी से पढ़ना है, हेडिंग्स याद करनी है, कीवर्ड्स याद करने हैं और प्रैक्टिकल एग्जांपल और कॉन्सेप्चुअली चीजों को समझना है, ताकि केस स्टडी आप मजे से सॉल्व कर पाओ, ठीक है। अब करना कैसे मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले लेक्चर देख लेना, ठीक है। तुमने कुछ भी नहीं पढ़ रखा ना, सिर्फ लेक्चर देख लेना। लेक्चर में मैंने मार्क करवाया, एनसीईआरटी लेके बैठना, चाहे ऑन डिजिटल कॉपी लेके बैठो, चाहे तुम्हें डिजिटल कॉपी फ्री में मिल जाएगी, सर्च कर लेना business studies NCERT class twelve, free में पूरी बुक मिलेगी, नहीं तो तुम खरीद लेना, बहुत बढ़िया है। लेक्चर के साथ साथ मार्क कर लेना, ठीक है। मैंने क्या क्या कीवर्ड और हेडिंग्स मार्क करवाई हो, सब कुछ अपनी मार्क कर लेना, ठीक है। मार्क करने के बाद तुमने लेक्चर देख लिया, मार्क कर लिया, ठीक। उसके बाद क्या करना है, फोन रखा साइड में, बस बुक से जो जो मैंने मार्क करवाया ना उसको एक बार ऊपर ऊपर से पढ़ लेना और रिकॉल करने की कोशिश करना प्रिंस भैया ने क्या पढ़ाया था। लेक्चर का on an average daily thirty minutes लगे, रिवीजन में मुश्किल से टेन टू फिफ्टीन मिनट्स लगेंगे, सिर्फ हेडिंग्स और उन सारे वर्ड्स को, कीवर्ड्स को पढ़ने में जो मैंने पढ़ाए हैं, ठीक है। तो क्या करना है, आपने लेक्चर देखा, मार्क करा, फिर आपने रिवाइज करा, बस इतना प्रोसेस कर लेना। और उसके बाद क्या करना है, हफ्ते भर बाद दोबारा उठाना बुक को, ठीक है, और क्या करना है, हमें याद करना है, हमें बार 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 रिवाइज करना है कि भाई अगर स्टेप्स ऑफ प्लानिंग था तो उसमें क्या क्या स्टेप्स थे। अपनी आंखें बंद कर लो, स्टेप्स ऑफ प्लानिंग के टॉपिक पे फॉर एग्जांपल आए, आंखें बंद करी और देखा हेडिंग क्या क्या थी, याद करने की कोशिश करो, इसमें ये, ये सारी हेडिंग्स थी, ठीक है। हेडिंग तुम्हें याद है, अंदर का कंटेंट तो तुम खुद ही लिखा होगा अगर तुमने आंसर फ्रेमिंग सीख ली। सिर्फ इतना काम करना है, ठीक है। तुम्हारा मुश्किल से आधा पौना घंटा दिन का और तुम्हारे full marks पक्के, ठीक है। बस इसमें तुम्हें फ्रेमिंग आनी चाहिए, तुम्हें अपने हेडिंग्स याद करनी पड़ेंगी और जो मैं एनसीईआरटी से करा रहा हूं वो कर लेना, ठीक। Last, second last practical example सीखो, ठीक है। मैं अगेन प्रैक्टिकल एग्जांपल से सिखाता हूं हर टॉपिक के, आपको समझना है बिजनेस स्टडी रियल वर्ल्ड में कैसे लगती है। आप वो प्रैक्टिकल एग्जांपल लिख के आओगे ना, एग्जामिनर आपसे खुश होगा, आपको पूरे नंबर देगा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको चीजें ऐसी याद हो जाएंगी कि आप कभी भूलोगे नहीं। मैं तुम्हें एक फन एग्जांपल दूं, सोशल एनवायरनमेंट एक टॉपिक पढ़ते हैं हम बिजनेस एनवायरनमेंट में। तुम्हें पता है केटीएम बाइक्स की सेल पंद्रह हजार करोड़, केटीएम बाइक्स बनाते हैं, ठीक है, उनकी सेल पंद्रह हजार करोड़ से एक साल के अंदर गिर गई। क्यों गिर गई थी? क्योंकि केटीएम बाइक्स छपरी चलाने लग गए, ठीक है भाई। उन छपरियों ने क्या किया, बाल उल्टे सीधे करवाए, गाड़ी से तोड़े सारे रूल्स। अब क्या हो गया, पूरी जनता में सोशली, पूरी सोसाइटी में क्या इमेज बन गई कि केटीएम बाइक मैं नहीं लूंगा, ये तो छपरी लेते हैं, ठीक है, मैं अपने बच्चे को नहीं दिलाया, ये तो जो चलाता है इसको उल्टी सीधी भगा के सारे रूल्स तोड़े, एक्सीडेंट होते हैं। तो केटीएम की सेल पंद्रह हजार करोड़ से गिर गई। क्यों? क्योंकि सोशल एनवायरनमेंट यानी सोसाइटी की जो इमेज है वो खराब हो गई उस कंपनी के लिए, ठीक है। तो भाई ऐसे एग्जाम्पल्स याद करो, तुम कभी अब भूलोगे सोशल एनवायरनमेंट को कि छपरियों ने कंपनी डुबा दी। यही ब्यूटी है प्रैक्टिकलिटी की चीजों को समझने की। और लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट एक और चीज, प्रेजेंटेशन। Business studies में आप कितने भी बड़े आंसर लिखा हो, कितना ही कुछ लिखा हो, जब तक आपकी प्रेजेंटेशन ऑन पॉइंट नहीं है ना, आपका काम नहीं बनेगा, ठीक है। प्रेजेंटेशन में आपको समझना है आपकी हैंडराइटिंग, कैसे आप इंपॉर्टेंट हेडिंग्स और कीवर्ड्स, मैंने बोला ना headings and keyword, heading and keyword, heading and keyword याद कर लो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। हेडिंग्स को अंडरलाइन करना, कीवर्ड्स को अंडरलाइन करना, हैंडराइटिंग अच्छी लिखना, जो एनसीईआरटी से आपकी डायग्राम्स है उनको बना के आना, ठीक है, प्रॉपर मार्जिन लाइन ड्रॉ करना, ये सब कुछ प्रेजेंटेशन में और भी चीजें सब सबसे चीजें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है, मार्क्स नहीं आएंगे पूरे या कट जाएंगे। प्रेजेंटेशन अच्छी है, कहीं ना कहीं मैंने ऐसा तुम्हें रियलिटी बता रहा हूं, मैंने बच्चों को ऐसा भी देखा है जो गलत आंसर लिख के आए हैं, बता रहे हैं कि भैया पूरा गलत आंसर लिख दिया, फिर full marks है। क्यों? क्योंकि एक दो नंबर तो वो प्रेजेंटेशन के नाम पे इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। तो प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है। अगर तुम मुझे कमेंट्स में जाके बोलोगे मैं तुम्हारी वीडियो बना दूंगा प्रेजेंटेशन के ऊपर कि कैसे करनी होती है, ठीक, बट कमेंट्स में जाके बताओ, है ना। तो भाई ये आपकी पूरी फुल फ्लेजेड प्लान है जिसके थ्रू आपको full marks आएंगे business studies में, मेरी श्योरिटी है, ठीक है। कुछ और डाउट है, क्वेश्चन है, पूछो जाके, आपको कमेंट्स में मिल जाएगा।